एक अपरादी को फांसी होनी थी लेकिन राजा ने उसे दो विकल्प दिये पहला फांसी पर लटक कर मरना और दूसरा गुप्त दर्वाजे से उस पार जाना लेकिन ये कोई नहीं जानता था कि उस गुप्त दर्वाजे के उस पार है क्या अप रादी ये सोचकर डर गया कि पता नहीं उस गुप दर्वाजे के उस पार क्या होगा उसने सोचा कि हो सकता है कोई जंगली जानवर हो या फिर कोई भूका राक्षस हो सकता है या फिर जहरीले साप हो सकते हैं इसी डर की वज़ा से उसने फासी पर लटक कर मरना चुना जिस दिन उसे फासी हो रहे थी उसके मन में एक सवाल आया उसने राजा से पूछा कि हे राजन उस गुप्त दर्वाजे के उस पार क्या था राजा मुस्कुराया और उसने कहा कि मेरे दोस्त उस गुप्त दर्वाजे के उस पार तुमारी आजाती थी हर अपरादी को मारने से पहले हम उसे ये दोवे खल्प देते हैं लेकिन दरवाजे के उस पार क्या होगा इस डर से हर अपरादी ने हमेशा फांसी पर लटक कर मरना ही चना और तुमने भी वही किया कहानी के निश्करशी है कि ये डर ही हमें आगे नहीं बढ़ने देता मृत्यू का डर, future का डर, failure का डर ये ही वो डर है जिसके बारे में हम हमेशा सोचते रहते हैं और आगे नहीं बढ़ पाते इसलिए be fearless, take the first step and succeed